ओम शांति। आज 29 अक्टूबर 2021 है। आज बाबा हमें सावधान कर रहे हैं कि साधना में कौन-कौन सी बातें रुकावट जो आती हैं, उसमें से एक है इंद्रियों का रस लेना, जिसको हम कहते हैं मनोरंजन। और कैसी हमारी साधना का स्वरूप होना चाहिए, ये भी बाबा आज विशेष अंडरलाइन करवा रहे हैं। तो जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. वर्तमान समय अनेक साधनों को देखते हुए साधना को भूल नहीं जाना, क्योंकि आखिर में साधना ही काम में आनी है। आज मन की खुशी के लिए मनोरंजन के कितने नए-नए साधन बनाते हैं। वह है अल्पकाल के साधन और आपकी है सदा काल की सच्ची साधना। तो साधना द्वारा सर्व आत्माओं का परिवर्तन करो। हाय हाय लेकर आएं और वाह वाह लेकर जाएं। बाबा ने आज हमें कितना गहराई से बताया कि हमारी साधना है सदा काल की, तो उसका आधार वो अल्पकाल का नहीं हो सकता। यदि हम वर्तमान समय साधनों को, वो साधन ज़रूरी नहीं है कि साइंस के ही साधन हो, वो कोई व्यक्ति भी हो सकता है, वो योग करने का एक पर्टिकुलर तरीका भी हो सकता है, योग के समय लाल लाइट होना, गीत होना, ये भी हो सकता है, कोई पर्टिकुलर सेवा भी हो सकती है। तो इसलिए हमें अपनी गहराई से चेकिंग करनी है कि जो बाबा ने हमें साधन दिए थे पुरुषार्थ के, कहीं वही तो हमारी साधना के अंदर अब बंधन तो नहीं हो गए कि उनके बिना हमारी साधना ही नहीं हो सकती। तो बाबा ने कहा वर्तमान समय हमें निराधार साधना करने की आवश्यकता है। दुनिया जो है वो साधनों से थक चुकी है, हर प्रकार के साधन जो उनके पास उपलब्ध हैं सब कुछ ट्राई कर चुकी है, और हर चीज़ के अंदर जब एक पॉइंट आता है जब इंद्रियां भी मनोरंजन लेकर के वो भी उससे भी न्यारी हो जाती हैं, तब वो तलाश करते हैं सच्ची साधना की, जो बाबा ने कहा हाय हाय लेकर आते हैं। और अगर जिन चीज़ों को वो छोड़ रहे हैं, अगर हम उनको अब अपना रहे हैं, वो तो लेके अपना कर यूज़ करके त्याग चुके और हम शुरू कर रहे हैं, तो इसका मतलब हम तो उनसे भी पीछे हो गए। तो फिर हम उनको कैसे प्राप्ति करा सकेंगे? यहीं पर सेवा की क्वालिटी भी डिफाइन होती है। तो बाबा ने कहा इन अल्पकाल के साधनों में हम अपनी सदाकाल की साधना को ना खो दें। यदि मनोरंजन ही चाहिए तो बाबा ने हमें कितने न्यारे तरीके बताए हैं मनोरंजन के।
अगर ड्रामा देखने में मनोरंजन लगता है तो बेहद का ड्रामा देखें, चौरासी जन्मों की कहानी देखें। अगर हमें घूमने में आनंद आता है तो तीनों लोकों का बाबा ने हमें मालिक बना दिया, जब मन चाहे जहाँ चाहे वहाँ घूमें। जिस संबंध में रस आता है उस संबंध की बाबा ने हमें प्राप्ति का तरीका बताया है, वो हम करें। इसलिए हर प्रकार से हम अपनी साधना को खंडित ना होने दें, इस पर हमें अटेंशन रखना है। ओम शांति।